Hello guys, my name is Kuldeep and welcome to Study Funda. ठीक है, तो आज का लेक्चर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि ये लेक्चर है daily current affairs MCQs का, वो भी 4 अक्टूबर का। और ये जो एमसीक्यूज़ है ना, वो हमारे एग्जाम लाइक CDS हो गया, CAPF हो गया, AFCAT हो गया, NDA हो गया, या बाकी जो और एग्जाम होते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो आप इस लेक्चर को काफ़ी ध्यान से देखें और उनमें जो MCQ जो होने वाले हैं ना, MCQ सॉरी, उनको आप अटेम्प्ट करिए और उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और अपना स्कोर भी आप इसमें लिख सकते हैं ताकि आपको पता चले आपका स्कोर क्या, और बाकी और जो स्टूडेंट है वो भी ये सब कर सकते हैं। और जो इम्पोर्टेंट जो MCQs होते हैं ना, आप उनको नोट डाउन कर सकते हैं। बाकी उसके नोट डाउन करने के बाद जैसे एग्जाम आता है आप उनको रिवाइज कर सकते हैं और ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। ठीक है, तो आइए चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला MCQs है कि who of the following has taken over as the chief of air staff. मतलब क्वेश्चन ये है, मतलब अभी जो चीफ ऑफ एयर स्टाफ है वो कौन, उन्होंने कौन है वो चीफ ऑफ एयर स्टाफ जिनको चुना गया है। ठीक है, ऑप्शन इसमें दे रखे हैं। ठीक है, ऑप्शन पहला है एयर मार्शल विवेक चौधरी, दूसरा हरजीत अरोड़ा, तीसरा राकेश सिंह और चौथा नॉन ऑफ the above. ठीक है, तो इसमें से सही आंसर है एयर मार्शल विवेक राम चौधरी या वी आर चौधरी। ठीक है, तो वी आर चौधरी जो अभी हैं हमारे नए चीफ ऑफ एयर स्टाफ। ठीक है, तो जैसे कि इसमें न्यूज़ में लिखा आ रहा है air chief marshal Vivek Ram Chaudhari take charge as new chief of Indian force. ठीक है, इस चीज़ को जानना, वो एयरफोर्स के नए चीफ ऑफ एयर स्टाफ हैं। तो चीफ ऑफ एयर स्टाफ के बारे में देखें तो ये चीफ हैं एयर स्टाफ के होते हैं जो हेड करते हैं पूरी मिलिट्री स्टाफ को, और वो किसके, इंडियन एयरफोर्स को। ठीक है, इसके अलावा इसकी जो फॉर्मेशन कब हुई थी, 26 जनवरी 1950 में। ठीक है, ये चीज़ थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो इन चीज़ को आप याद रखना। Then इसके अलावा दूसरा क्वेश्चन हम देखें तो दूसरा क्वेश्चन है कि जो एक्सरसाइज है हमारी मित्र शक्ति जो कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में होती है, Mitra Shakti 21 is which edition of the bilateral military and army exercise. मतलब ये पूछा गया है कि जो मित्र शक्ति जो एक्सरसाइज है तो वो जो एक्सरसाइज जो हो रही है वो इसका कौन सा एडिशन, तो इसमें एडिशन का नंबर पूछा है। ठीक है, तो ऑप्शन है इसमें ए है सेवेंथ, बी है एट्थ, सी है नाइन, डी है टेन। तो इसमें से कोई एक करेक्ट आंसर होगा, तो इसका करेक्ट आंसर एट्थ। तो ये जो एक्सरसाइज हो रही है इसका कौन सा एडिशन जो चल रहा है, ये होगा आठवां एडिशन। तो इस पॉइंट को आप याद रखना। तो जैसा कि बताया कि आठवें एडिशन की एक्सरसाइज जो कि इंडिया श्रीलंका के बीच में होगी, जो कोई बायलैटरल जॉइंट एक्सरसाइज है जिसका नाम है मित्र शक्ति। ठीक है, और ये कहाँ पर होगी, ये श्रीलंका के अम्पारा जगह में होगी, जो कॉम्बैट ट्रेनिंग स्कूल है जो कि अम्पारा में श्रीलंका में है। ठीक है, तो तो इसको याद रखना, ये एट्थ एडिशन है इसका। और एक्सरसाइज का नाम क्या है, एक्सरसाइज मित्र शक्ति, जो कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में होगी। तो इस चीज़ को याद रखना, डायरेक्टली ऐसे क्वेश्चन जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, और इसमें, इस मैप में आप अम्पारा की लोकेशन देखें तो ये श्रीलंका का मैप है। तो श्रीलंका के साउथ ईस्ट में ये अम्पारा लोकेशन है, तो इस पॉइंट को भी आप याद रखना। और यहाँ पर इस पॉइंट पर श्रीलंका की जो कैपिटल है कोलंबो, वो इसका लोकेशन है। और यहाँ पर एक पोर्ट है हम्बनटोटा पोर्ट, इसको भी याद रखना, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशन हो जाती हैं श्रीलंका की, तो इनको याद रखना। ये कुछ एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं, ठीक है, प्रीवियस एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं, इसी वजह से ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखें कि as per government data which state was highest contributor to the small saving scheme. मतलब क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि गवर्नमेंट डेटा के अकॉर्डिंग हम देखें तो वो कौन सा स्टेट है जिसने स्मॉल सेविंग स्कीम जो होती है उसमें हाईएस्ट कंट्रीब्यूटर है उसका, ठीक है। ऑप्शन है इसमें महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, केरला या राजस्थान, ठीक है। आपने तो अब तक तो आपने इसका अटेम्प्ट कर लिया होगा क्वेश्चन, तो इसका वैसे देखें तो सही आंसर क्या है, तो सही आंसर इसका है वेस्ट बंगाल। तो वेस्ट बंगाल जो स्टेट है वो स्मॉल सेविंग स्कीम में इसका कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। स्मॉल सेविंग स्कीम वो ही होती हैं जैसे कि कुछ एन एन एफ वाली हो गई या सुकन्या समृद्धि योजना हो गई, इस तरीके की ये स्कीम होती हैं जिनमें इंटरेस्ट रेट काफ़ी ज़्यादा होता है और ये कुछ टाइम पीरियड के लिए होती हैं, ठीक है। उनको हम स्मॉल सेविंग स्कीम बोलते हैं। तो जैसे कि इसमें लिखा है according to the data release by ministry of finance, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने डेटा रिलीज किया है, तो उसमें लिखा, उसमें बताया गया है कि जो वेस्ट बंगाल जो हमारा जो स्टेट है उसने इसमें टॉप किया, मतलब वो सबसे ज़्यादा सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है इन नेशनल सेविंग स्कीम में, जो कि गवर्नमेंट ऑफर करती है लोगों को, ठीक है। और ये इसके टॉप पाँच स्टेट की लिस्ट है। तो पहला वेस्ट बंगाल है, दूसरा उत्तर प्रदेश, तीसरा महाराष्ट्र है, चौथा गुजरात और पांचवा तमिलनाडु। तो टॉप थ्री तक तो आप याद रख सकते हैं, वैसे तो टॉप फाइव तक याद रखना, उनका अरेंजिंग ऑर्डर में भी आ सकता है। तो वेस्ट बंगाल का शेयर कितना है, पंद्रह परसेंट है। तो ठीक, तो सबसे ज़्यादा शेयर किसका है, वेस्ट बंगाल का। तो इस चीज़ को याद रखना। और ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ किया, ये रिलीज़ किया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो विच मिनिस्ट्री लॉन्च डिजी सक्षम, मतलब डिजी सक्षम एक इनिशिएटिव है, तो वो किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है, ठीक है। ऑप्शन इसमें दे रखे हैं ministry of food processing industry, ministry of labour and employment, ministry of housing and affair या मिनिस्ट्री ऑफ पंचायत, ठीक है। ये चार ऑप्शन है, तो इनमें से कोई करेक्ट आंसर होगा, तो इसका सही करेक्ट आंसर, आंसर है ministry of labour and employment, ठीक है। तो ये जो डिजी सक्षम जो इनिशिएटिव है वो ministry of labour and employment ने लॉन्च किया है, तो ठीक है। जैसे इसमें लिखा है लेबर मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया डिजी सक्षम, ये एक ऐसा इनिशिएटिव जिसके, जिसकी वजह से जो एम्प्लॉयमेंट, जो अनएम्प्लॉयड यूथ है उनके लिए कुछ इनिशिएटिव निकाले जाएंगे, तो ठीक है। तो इन इनिशिएटिव की वजह से, वजह से जो इनको जो यूथ हैं उनको फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग दी जाएगी, किसमें, डिजिटल स्किल में ट्रेनिंग दी जाएगी, इसमें कुछ उनको बेसिक स्किल की ट्रेनिंग दी जाएगी, बेसिक स्किल पढ़े, लाइक इसमें एडवांस कंप्यूटिंग हो गई, उनके ये सब चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट उनको दी जाएगी। तो ये इसका मेन ऑब्जेक्टिव है डिजी सक्षम का, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। और इसमें लगभग 3 लाख से ज़्यादा यूथ इसमें अपीयर होंगे, इसको डिजी सक्षम में इस इनिशिएटिव को लेने के हकदार होंगे, ठीक है। इस तो इस पॉइंट को याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखें कि जो डिजी सक्षम है, जो अभी प्रीवियस क्वेश्चन है उसी से रिलेटेड है, जो डिजी सक्षम है जिसको लॉन्च किया था मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने, वो किसके साथ एसोसिएटेड है, मतलब ये इनिशिएटिव चल रहा है मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने इसको लॉन्च किया है, तो किसके साथ ये लॉन्च किया है, किसके साथ ये एसोसिएट करके लॉन्च किया है। आप इसमें खुद दिमाग लगे, आप आपका अपने ये जैसे मैंने पिछली बार क्वेश्चन में बताया है तो इससे आप बता सकते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी हम इसके ऑप्शन देखते हैं। तो ऑप्शन है Facebook India, Microsoft India, NITI Aayog, ये अमेजन। तो इसमें से सही आंसर है माइक्रोसॉफ्ट इंडिया। तो माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के साथ लेबर मिनिस्ट्री जो है इसने डिजी सक्षम जो इनिशिएटिव उसको लॉन्च किया है, ठीक है। तो इस इनिशिएटिव में मतलब 1 करोड़ से ज़्यादा एक्टिव जॉब सीकर हैं, इसमें रजिस्टर्ड हैं, जो कि रजिस्टर्ड कहाँ पर, नेशनल करियर सर्विस में, इस पोर्टल पर, ठीक है। उनको क्या क्या सिखाया जाएगा, जावास्क्रिप्ट होगी, डेटा विजुअलाइजेशन हो गया, एडवांस एक्सेल की ट्रेनिंग भी इसमें दी जाएगी, पावर बी की ट्रेनिंग भी इसमें दी जाएगी, एच टी एम एल को भी इसमें पढ़ाया जाएगा, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती हैं तो वो सब इसमें पढ़ाया जाता है। ये किसके साथ कराया जाएगा, माइक्रोसॉफ्ट के साथ, और कौन कराएगा, लेबर मिनिस्ट्री, ठीक है। तो इस पॉइंट को याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखें तो विच ऑर्गेनाइजेशन डेवलप्ड बाल रक्षा किट, मतलब वो कौन से ऑर्गेनाइजेशन है जो बाल रक्षा किट डेवलप किया है। ऑप्शन इसमें दे रखे हैं All India Institute of Medical Science, National Institute of Ayurveda, All India Institute of Ayurveda या नन ऑफ द अबव, ठीक है। तो इसमें से कोई एक करेक्ट आंसर होगा, तो इसका सही आंसर है All India Institute of Ayurveda. मतलब All India Institute of Ayurveda ने ये जो बाल रक्षा किट है उसको डेवलप किया है। तो जैसे कि इसमें लिखा हुआ आयुष मिनिस्ट्री के अंदर जो आती है ये इंस्टीट्यूट, उसने ये बाल रक्षा किट किया, और बाल रक्षा किट ये चिल्ड्रंस के लिए, इसका मतलब ये बच्चों में बूस्ट जो इम्यूनिटी है उसको बूस्ट करेगा बच्चों के अंदर, ठीक है। तो with an impending third wave, मतलब थर्ड वेव को देखते हुए ये किट जो है वो ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट आयुर्वेदा ने डेवलप किया, तो इससे जिसका नाम है बाल रक्षा किट, ठीक है। तो ये जो किन साल कितने तक के बच्चों के लिए, ये सोलह जो सोलह साल तक के बच्चों के लिए है, ताकि जो वायरल इन्फेक्शन है उसको प्रिवेंट किया जा सके, उनसे बचाया जाए, टू प्रोटेक्ट द चिल्ड्रन, ठीक है। और ये द, ऐसी दस हज़ार किट जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूट की जाएंगी बच्चों में, बच्चों को सॉरी बच्चों को की जाएंगी। वो कब की जाएंगी, नेशनल आयुर्वेदा डे के, जो कि कब होगा, नवंबर दो, मतलब दो नवंबर को। तो इन दो इन सभी पॉइंट को आप याद रखना।
ये किसी भी तरीके से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि who has been appointed as the brand ambassador of the N B India. मतलब एन बी इंडिया जो है, एन बी इंडिया के बारे में बताऊंगा आगे। तो अभी जो एन बी इंडिया के जो एंड है उनका जो ब्रांड एम्बेसडर है वो किसको अपॉइंट किया गया है? ऑप्शन है आमिर खान, अक्षय कुमार, रणवीर सिंह या शाहरुख खान। तो ये चार ऑप्शन है, इनमें से सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है option number C, Ranveer Singh. तो जो रणवीर सिंह है जो एन बी इंडिया के जो है वो अब ब्रांड एम्बेसडर हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट को याद रखना। तो जैसे कि इसमें दिखाया जा रहा है तो कि जो रणवीर सिंह है वो एनबीए, जिसका एनबीए के पहले तो ये जानिए एनबीए का फुल फॉर्म क्या है। एनबीए का फुल फॉर्म है नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन। ये यूएसए में और कनाडा में खेला जाता है, ठीक है। तो जो एनबीए इंडिया है उनके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? रणवीर सिंह। तो इस पॉइंट को अब याद रखना। तो एनबीए के बारे में थोड़ा देखें, एनबीए लीग या नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन जो है वो नॉर्थ अमेरिका में ज़्यादा खेला जाता है, particularly USA and sorry and Canada में, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखना। ये कब से स्टार्ट हुई है? 1946 से 47 के बीच में। अभी जी के जो करंट चैंपियन है वो मिलवॉकी बक्स करके हैं, सॉरी फॉर इंटरप्रिटेशन। तो इस चीज़ को आप याद रखना, ठीक है। और इसकी जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है, जो, जो कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में है। तो ये कुछ पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और ये एनबीए इंडिया का जो ये एनबीए का लोगो है, तो इस पॉइंट को याद रखना। एनबीए किससे रिलेटेड है? एनबीए बास्केटबॉल से रिलेटेड, तो इस चीज़ को याद रखना, बास्केटबॉल से रिलेटेड। ये भी क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है, मतलब एक क्वेश्चन को काफ़ी सारे डायमेंशन में तरीके से पूछा जा सकता है, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखें तो which company has launch the future engineer program, मतलब वो कौन सी कंपनी है जिसने फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम लॉन्च किया है। ऑप्शन है गूगल, अमेजॉन, माइक्रोसॉफ्ट या फेसबुक, ठीक है। तो इसका सही आंसर है अमेजन। तो अमेजन ने ये फ्यूचर इंजीनियरिंग प्रोग्राम लॉन्च किया है, तो इसके बारे में थोड़ा देखते हैं। तो अमेजन जैसे बताया कि अमेजन ने ये प्रोग्राम लॉन्च किया है ग्लोबल कंप्यूटर, तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है कि कोई एक्सेस देगा कंप्यूटर साइंस एजुकेशन और जो करियर अपॉर्चुनिटी है जो स्टूडेंट को, वो अमेजन इस, इस इनिशिएटिव के अंडर ये चीज़ें प्रोवाइड कराएगा। और ये इम्पोर्टेंट और स्पेसिफिक कुछ बच्चों के लगा रहा है जो कि अंडर अंडर रिप्रेजेंटेड हैं या अंडर कम अंडर अंडरजर्व कम्युनिटी हैं, तो उनके लिए ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है किसने, किसने? अमेजन ने। तो इस पॉइंट को याद रखना। देन नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो which bank has shut down all of its ATM across the India from first October. मतलब क्वेश्चन ये है कि इंडिया में वो कौन सा बैंक है जिसने अपने सारे एटीएम बंद कर दिए हैं एक अक्टूबर 2021 से, ठीक है। ऑप्शन है Ujjivan SFB, then Equitas SFB, then Suryoday SFB, then Nainital bank. SFB मतलब स्मॉल फाइनेंस बैंक, ठीक है। तो ये बैंक है, तो ये इन चार ऑप्शन इनमें से एक सही आंसर होगा, तो ठीक है। तो इसका सही आंसर है सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक। तो सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक ने 1 अक्टूबर 2021 से अपने जितने भी इसके जो जितने भी एटीएम थे उनको बंद कर दिया, शट डाउन कर दिया है। तो जैसे कि लिखा है कि उन्होंने रीजन दिया कि due to operational reason Suryoday bank ने अपने सभी एटीएम डिसकंटिन्यू कर दिए हैं 1 अक्टूबर 2021 से। तो अगर तो सूर्योदय बैंक के बारे में देखें तो सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक, ठीक है, ये इससे पहले एक एनबीएफसी होता करती है। एनबीएफसी मतलब non banking financial company, non मतलब ये इसमें बैंकिंग वाले चीज़ें नहीं होती, ये बाकी जो अदर कंपनी उनको लोन प्रोवाइड करती है। बाकी जो बैंक होते हैं जैसे अभी जो एसबीआई हो गया, पीएनबी हो गया, ये क्या होता है, ये इसमें कस्टमर आते हैं, छोटे छोटे कस्टमर जैसे हम लोग होते हैं, अपने इसमें पैसे जमा कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। लेकिन जो एनबीएफसी कंपनी होती है इसमें कंपनी इनसे लोन लेती हैं, ठीक है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट होते हैं उनको लोन प्रोवाइड करते हैं, तो वही होती है एनबीएफसी कंपनी, ठीक है। इससे पहले ये वही थी, तो इस चीज़ को याद रखना। इसकी मेन और ये सूर्योदय बैंक की जो मेन प्रेजेंस देखा जाए वो महाराष्ट्र, तमिलनाडु या उड़ीसा में है, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी याद रखना। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, और मिलते हैं नए कल नए और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू एंड जय हिंद।